चलिए, तो अब बेसिकली आपको समझाना है कंसेप्ट ऑफ Activation एनर्जी, लेकिन आपको Activation एनर्जी समझाने से पहले मैं एक थ्योरी पर आऊँगा, जिस थ्योरी का नाम है Transition state Theory। क्या कहता है ये थ्योरी, समझिएगा ध्यान से। Transition state Theory का कहना है कि दुनिया में कोई भी केमिकल रिएक्शन हो, चाहे वो केमिकल रिएक्शन हो या बायोकेमिकल रिएक्शन हो, और वो केमिकल रिएक्शन Uncatalysed हो चाहे वो Catalysed केमिकल रिएक्शन हो, मतलब जिसमें कैटलिस्ट हो या ना हो, अगर वो केमिकल रिएक्शन है तो ऐसा नहीं होता है कि सबस्ट्रेट डायरेक्टली प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, ऐसा किसी केमिकल रिएक्शन में नहीं होता है, चाहे वो Catalysed हो या Uncatalysed हो। पहले सबस्ट्रेट धीरे धीरे कन्वर्ट होता है एक इंटरमीडिएट स्टेट में, जिसको कहते हैं Transition स्टेट, और वो कन्वर्ट होता है प्रोडक्ट में, चाहे वो Catalysed reaction हो चाहे वो Uncatalysed reaction हो। डायग्राम से समझो, आ जाओ। ये देखो Uncatalysed reaction है इस तरफ, और इसमें ये है आपका सबस्ट्रेट। देखो गौर से, ये सबस्ट्रेट है, क्योंकि ये Uncatalysed reaction है तो यहाँ पे किसी भी प्रकार का कैटलिस्ट नहीं है। जो रिएक्शन करना है सबस्ट्रेट को ही करना है। सबस्ट्रेट ने रिएक्शन स्टार्ट किया, कब स्टार्ट कर देगा? जब उसको अपना केमिकल रिएक्शन का फेवरेबल मीडियम मिलेगा, रिएक्शन स्टार्ट कर देगा। किसी प्रकार की कैटलिस्ट नहीं चाहिए उसको, क्योंकि Uncatalysed reaction है। सबस्ट्रेट डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, वो धीरे धीरे अपने कॉन्फ़िगरेशन को चेंज किया, और देखो वो पहले रेड कलर के एक इंटरमीडिएट स्टेट में कन्वर्ट हुआ है, और ये जो रेड कलर का इंटरमीडिएट स्टेट है वो सबस्ट्रेट के जैसा नहीं है, लेकिन वो प्रोडक्ट के जैसा भी नहीं है, ना वो सबस्ट्रेट है ना वो प्रोडक्ट है, तो क्या है वो? इंटरमीडिएट स्टेट है, और वही है Transition स्टेट। सुना ध्यान से, वही है Transition स्टेट, ठीक, Transition स्टेट। अब ये Transition स्टेट फिर फाइनली कन्वर्ट हुआ प्रोडक्ट में, और यहाँ पे आपको दो प्रकार के प्रोडक्ट मिले हैं, प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी, दो प्रकार के आपको प्रोडक्ट मिल गए, ठीक है। और ये दोनों ही क्या है? प्रोडक्ट हैं, ये दोनों प्रोडक्ट हैं। अब आप देखो सबस्ट्रेट भी स्टेबल होता है, सुना ध्यान से, सबस्ट्रेट भी स्टेबल होता है, प्रोडक्ट भी स्टेबल होता है, अपने अपने एनर्जी के हिसाब से ज्यादा और कम, but Transition state unstable state होता है। ये बिल्कुल अनस्टेबल स्टेट होता है, बहुत कम समय के लिए बनता है। जब केमिकल रिएक्शन परफॉर्म हो रहा होता है तो कुछ सेकंडों के लिए Transition स्टेट बनता है, लेकिन बनता जरूर है। ऐसा नहीं हो सकता कि सबस्ट्रेट डायरेक्टली प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है, ऐसा नहीं होता है। यही कहता है Transition state Theory, ऐसा नहीं होता है। ये तो क्या हुआ? Uncatalysed reaction। अब आता Catalysed reaction में देखो, Catalysed reaction में एक कैटलिस्ट है, और हम लोग चूँकि बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, हम लोग यहाँ पे एंजाइम्स पढ़ रहे हैं, तो ये कैटलिस्ट आपका क्या है? एंजाइम है। और एंजाइम में क-, घने सारे एक्टिव साइट होते हैं, मैंने एक एक्टिव साइट दिखाया है, ठीक है, ये देखो एक्टिव साइट, और यहाँ पे आपके सामने सबस्ट्रेट है। अब आप बोलोगे सर आप भी तो डब्बा डुब्बी बना रहे हैं। अरे देखो भैया, मैं डब्बा डुब्बी समझाने के लिए बना रहा हूँ, लेकिन आपको डब्बा डुब्बी का कंसेप्ट पता है, आपको कंसेप्ट पता है कि यही सबस्ट्रेट यहाँ क्यों बाइंड करेगा, बताया दिन में, बताया कि नहीं?
ठीक है? तो ये सबस्ट्रेट ऐसा है जो इस एक्टिव साइट के साथ कंपैटिबिलिटी रखता है, ठीक है? तो अभी सबस्ट्रेट अलग है, एंजाइम अलग है, और सबस्ट्रेट और एंजाइम यूँ ही अपने आप रिएक्ट नहीं करने लगते हैं जब तक उसको फेवरेबल मीडियम नहीं मिलता है। फेवरेबल मीडियम मिला, अब क्या हुआ, सबस्ट्रेट एक्टिव साइट की तरफ अट्रैक्ट होना स्टार्ट हुआ, मतलब chemical reaction, biochemical reaction perform होना स्टार्ट हुआ। सबसे पहले क्या हुआ कि एक्टिव साइट पे बाइंडिंग हुआ, किसका, उस सबस्ट्रेट का। तो क्या बना, सबस्ट्रेट और एंजाइम कॉम्प्लेक्स। क्या बना, सबस्ट्रेट एंजाइम कॉम्प्लेक्स। और मैंने कहा था, याद करो इंड्यूस्ड फिट थ्योरी, जैसे ही सबस्ट्रेट अपने एक्टिव साइट पे बाइंड होता है तो वही खुद अपने एक्टिव साइट को चेंज कर देता है, उसके कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर देता है। देखो यहाँ पे, क्योंकि अब सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना चाह रहा होगा, तो ये क्या है, प्रोडक्ट है, ये क्या है, प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट बन चुका है, लेकिन वो एंजाइम से डिसोसिएट नहीं हुआ है, प्रोडक्ट बन चुका है, ये एंजाइम है। यानी कि आप बोलोगे इन दोनों का नाम अगर आपको लिखना है, सुनो ध्यान से, ये हो जाएगा आपका एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स और ये हो जाएगा आपका एंजाइम प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स। ओके, और तब फाइनली क्या होगा, क्योंकि अब वो सबस्ट्रेट वहाँ पर अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर चुका है उसी एंजाइम पर बाइंड होने के बाद। कैसे होता है सब आगे बताएँगे एंजाइम की एक्टिविटी में, मैकेनिज्म में। कन्वर्ट हो चुका है enzyme substrate complex enzyme product complex में, राइट। यानी कि ये कन्वर्जन पहले इसमें हुआ। अब क्या होगा, क्योंकि एक्टिव साइट का कॉन्फ़िगरेशन बदल चुका है, तो अब प्रोडक्ट वहाँ से डिसोसिएट हो जाएगा। प्रोडक्ट निकलते ही एंजाइम अपने नॉर्मल फॉर्म में एक्टिव साइट में आ जाएगा और ये प्रोडक्ट उधर डिसोसिएट हो गया। ये प्रोडक्ट है, ये दोनों यहाँ पे हमको एज इट इज देखने को मिल गए और ये दोनों ही प्रोडक्ट है। ये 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 वाला प्रोडक्ट है, ये एंजाइम तो एज इट इज मिल गया, ये प्रोडक्ट है। ओके, ये प्रोडक्ट आपको मिल गया। अब आप देखो यहाँ पे भी ऐसा नहीं हुआ कि ये सबस्ट्रेट एंजाइम के साथ बाइंड किया और डायरेक्टली प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया और एंजाइम मिल गया, नहीं, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर भी बीच में आपको Transitionn state देखने को मिला है और ये दोनों ही Transitionn state है, ये दोनों ही Transitionn state है। फिर से वही बात कह रहा हूँ मैं, सबस्ट्रेट भी अपने हिसाब से स्टेबल है, स्टेबल स्ट्रक्चर है, प्रोडक्ट भी अपने हिसाब से स्टेबल है, बट ये Transitionn state highly unstable state है, हाईली अनस्टेबल स्टेट है। और सुन लो ध्यान से, यहाँ पे जो इस सबस्ट्रेट और एंजाइम के बीच में केमिकल बॉन्ड बने हैं या प्रोडक्ट और इसके बीच में जो केमिकल बॉन्ड है, ये काफी वीक बॉन्ड होते हैं, वंडरवॉल फोर्सेस होते हैं। कोवलेंट बॉन्ड तो कभी-कभी ही बनता है यहाँ पे, मोस्ट ऑफ द केसेस में नॉन कोवलेंट बॉन्ड बनता है और वो होता है कौन, weak forces, van der Waals attractions, जो सबस्ट्रेट के एक्टिव सबस्ट्रेट और एंजाइम के एक्टिव साइट के बीच में बनता है। बोलो Transitionn state थ्योरी समझ में आया कि दुनिया का कोई भी रिएक्शन हो, कोई भी बायोकेमिकल रिएक्शन हो या केमिकल रिएक्शन हो, Catalysed reaction हो या Uncatalysed reaction हो, कभी भी सबस्ट्रेट डायरेक्टली प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होता है। बीच में एक स्टेट आता है जिसको कहते हैं Transitionn state, और वो Transition state highly unstable state होता है, ट्रांजिएंट स्टेट होता है। ट्रांजिएंट का मतलब होता है बहुत कम समय के लिए मिलने वाला स्टेट। तो पहले एक बार देख लो आप Transitionn state थ्योरी, आप अपने इसमें देख लो नोट्स में।
<coughs> देखो Activation एनर्जी पढ़ाएँगे, पहले Transition State Theory पढ़ो। ये देखो, ये है Transition State Theory, डायग्राम आपके सामने, ठीक है। और इस वाले डायग्राम में यहाँ पे डायरेक्टली आपको क्या दिखा दिया गया है, enzyme substrate, enzyme substrate complex. लेकिन उसके बाद पहले एंजाइम प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स भी बनता है, आगे बताएँगे आपको मैकेनिज्म में। Enzyme complex state, enzyme product complex भी बनता है, ठीक है। आपको यहाँ पे एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स दिखाया गया, फिर वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे दो प्रोडक्ट मिले होंगे, सॉरी वहाँ पे मैंने एक ही प्रोडक्ट दिखाया, फाइनली वहाँ पे दो प्रोडक्ट कन्वर्ट होके निकला होगा, ठीक है, एक प्रोडक्ट ये और एक प्रोडक्ट ये, ठीक है। तो <coughs> ये प्रोडक्ट मैं डिपेंडिंग अपॉन द सबस्ट्रेट कि वो कितनों में ब्रेक होता है, ठीक है। तो ये है Transition State Theory. अब मैं आपको समझाता हूँ कंसेप्ट ऑफ Activation एनर्जी, इसी डायग्राम में आपको समझ आएगा। अब आप समझिए कंसेप्ट ऑफ Activation एनर्जी। सृष्टि समझ में आया ये क्या होता है Transition State Theory?
Yes sir. Sir वो पीएच पढ़ा, इसमें पीएच पढ़ाना था ना।
हाँ, अरे पहले टेम्परेचर पढ़ो ना यार, पीएच पढ़ाएँगे, डोंट वरी, पीएच पढ़ाएँगे, पीएच छोड़ नहीं रहे हैं अभी, ये टेम्परेचर से ही रिलेटेड है इसलिए इसको पढ़ा रहे हैं, सब पढ़ाएँगे।
वो सर समझ नहीं आता।
हाँ, अब समझो कि Activation एनर्जी क्या है, सुनना ध्यान से। पहले कंसेप्ट समझो free energy, free energy, concept of free energy. Free energy का मतलब ये होता है energy available to do useful work. अब समझो ध्यान से, ये फ्री एनर्जी सबस्ट्रेट के पास है, किसके पास है? सबस्ट्रेट के पास, चाहे वो Catalysed हो चाहे वो Uncatalyzed reaction हो। ये क्या वर्क करेगा यार, सबस्ट्रेट क्या वर्क करेगा? इसके पास फ्री एनर्जी है, सबस्ट्रेट के पास फ्री एनर्जी है, लेकिन ये क्या वर्क करेगा? ये वर्क ये करेगा कि इसको मूव करके, इसको अगर ये Uncatalyzed reaction है तो इसको अपना केमिकल कंफर्मेशन स्टार्ट करना, स्ट्रक्चर कंफर्मेशन स्टार्ट करना है, ये उसके लिए वर्क है, ये उसके लिए वर्क है। और इसका उसको फ्री एनर्जी की डिमांड है, चाहिए उसको अपने कॉन्फ़िगरेशन, अपने कॉन्फ़िगरेशन को कैसे भी चेंज करे, उसको अगर प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है, यही उसका वर्क है। इसके लिए वो फ्री, इसके लिए उसको फ्री एनर्जी चाहिए। अब वो फ्री एनर्जी अगर सबस्ट्रेट के खुद के पास उतनी है तब तो बाहर से एनर्जी देने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर उस खुद के पास उतना, उतना फ्री एनर्जी अवेलेबल नहीं है तो बाहर से एनर्जी दीजिए किसी भी फॉर्म में, मोस्ट ऑफ द केसेस में हीट के फॉर्म में देते हैं, राइट।
अगर वो अगर वो Catalysed reaction है तो इसका क्या काम है? इसका भी वही काम है, इसको भी प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है, लेकिन उससे पहले इसको उसी फ्री एनर्जी की ही मदद से, इसको उसी फ्री एनर्जी की ही मदद से पहले बाइंड होना है किस पे? एक्टिव साइट पे। एंड then इसको भी और फ्री एनर्जी लेना है, और फ्री एनर्जी की मदद से इसको अपने कॉन्फ़िगरेशन में चेंज लाना है और प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है। यानी कि free energy is the available energy to do useful work. Work करने के लिए एनर्जी जो चाहिए उसको फ्री एनर्जी कहते हैं। तो यहाँ वर्क क्या है, कौन सा वर्क करेगा सबस्ट्रेट? सबस्ट्रेट ये वर्क करेगा कि वो अपने कंफर्मेशन, अपने कॉन्फ़िगरेशन में चेंज लाए और ऐसा चेंज लाए कि सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो। लेकिन बीच में पहले की स्टेट आती है Transitionn state, समझना ध्यान से। अगर सबस्ट्रेट अपना पूरा फ्री एनर्जी यूटिलाइज कर दिया प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए, तो मुझे बताओ प्रोडक्ट और सबस्ट्रेट की तुलना में किसकी फ्री एनर्जी ज्यादा और किसकी फ्री एनर्जी कम होगी? अतीक बताओ।
फ्री एनर्जी ज़्यादा सबस्ट्रेट की होगी।
ऑब्वियसली, क्योंकि सबस्ट्रेट ने तो फ्री एनर्जी को यूटिलाइज करके ही प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ है ना, तो इसका मतलब प्रोडक्ट की फ्री एनर्जी कम होगी। अब उसको वर्क नहीं करना है, वो बन चुका है, और इसी वजह से सबस्ट्रेट कम स्टेबल है, प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है, और सबसे कम स्टेबल Transitionn state है। लो मैं लिख देता हूं, मोस्ट स्टेबल, लीस्ट स्टेबल और लेस स्टेबल। सृष्टि समझ में आए तीनों वर्ड? मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है, लीस्ट स्टेबल Transitionn state होता है, और ये लेस स्टेबल होता है प्रोडक्ट की तुलना में, क्योंकि इसकी फ्री एनर्जी ज्यादा होती है। <coughs> फ्री एनर्जी इसकी ज्यादा होती है, इसकी free energy, free energy more, इसकी फ्री एनर्जी,
सर फ्री एनर्जी ज्यादा होता मतलब
तुम्हारा साउंड बिल्कुल ऐसा आता है कि तुम उम्मीद नहीं कर सकते हो। तुम अपना रिकॉर्डेड सुनना, लिख के भेजो क्या बोल रहे हो, चैट सेक्शन होगा बगल में। Free energy more, free energy less, यहाँ पे भी फ्री एनर्जी मोर सबस्ट्रेट का, फ्री एनर्जी मोर और प्रोडक्ट का free energy less, free energy less. समझो ध्यान से, तब जाकर ग्राफ समझ में आएगा। सृष्टि क्या बोल रहे हो, जल्दी बोलो, फिर आगे बढ़ जाएंगे हम।
बोल रहे थे कि फ्री एनर्जी ज्यादा होगा मतलब उसमें एनर्जी ज्यादा होगा।
अतिक सुन पा रहे हो क्या बोल रही है? आवाज इसका ब्रेक हो क्या आता है,
फ्री एनर्जी के बाद पता नहीं चला।
आवाज इसका ब्रेक होता है, इसको बात समझ में नहीं आ रहा, इसका नेटवर्क बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है जहां पे भी है ये।
हम्म।
मैं फ्री एनर्जी को फिर से समझा देता हूँ। जो भी ये बोल रही है फ्री एनर्जी से रिलेटेड बोल रही है। मैं कह रहा हूँ कि free energy is the available energy to do useful work. काम करना है सबस्ट्रेट को, ना कि प्रोडक्ट को। और काम क्या है कि सबस्ट्रेट अपने कंफर्मेशन में चेंज लाए तो वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। प्रोडक्ट को अपने आप में कोई चेंज थोड़ी लाना है, वो तो बन गया, वो तो बायोकेमिकल reaction का भाग है, वो तो बन गया, वो reaction का अंत भाग है। तो सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है, काम सबस्ट्रेट को करना है, तो उसका फ्री एनर्जी ज्यादा होगा तब ना वो वर्क करेगा, और जब वो वर्क कर ही लेगा तो वो कन्वर्ट हो गया प्रोडक्ट में। अब ऐसा नहीं कि प्रोडक्ट के पास बिल्कुल ही एनर्जी नहीं है। रुक जाओ एक मिनट, अभी मेरा नेटवर्क स्लो है। हाँ अब सही है। हाँ तो ऐसा नहीं है कि प्रोडक्ट के पास बिल्कुल ही एनर्जी नहीं है, अरे भाई फ्री एनर्जी उसके पास भी है थोड़ा बहुत। तो ये मैं कह रहा हूँ कि प्रोडक्ट के पास फ्री एनर्जी कम है और सबस्ट्रेट के पास फ्री एनर्जी ज्यादा है। अब समझना, और ये बात सुन लो, जिसका स्टेबिलिटी ज्यादा होता है उसके पास एनर्जी कम होता है, और जिसका, जिसके पास एनर्जी ज्यादा होता है उसका स्टेबिलिटी कम होता है। ये बात आप केमिस्ट्री में भी पढ़ते होंगे, ठीक है। अब समझो ध्यान से, अब आप दोनों ही केस में, चाहे वो कैटलाइज्ड हो या Uncatalysed reaction हो, दोनों ही केस में आपको मैंने क्या बताया कि लीस्ट स्टेबल स्टेट कौन है, Transition state. Hello, least stable state कौन है, Transition state. तो बताओ अतीक, तुम्हें क्या लगता है कि Transition state का फ्री एनर्जी इन दोनों की तुलना में क्या होगा, बताओ।
फ्री एनर्जी मैक्सिमम होगा।
सबसे ज्यादा हाईएस्ट, इन तीनों में सबसे ज्यादा फ्री एनर्जी इसी का होगा, इन तीनों में सबसे ज्यादा फ्री एनर्जी इसी का होगा, क्योंकि ये सबसे कम स्टेबल स्टेट है, फ्री एनर्जी हाईएस्ट। समझते चलो ध्यान से। अब, अब मैं राता, मतलब कि ये पूरा सिस्टम मैं अरेंज कर दिया हूँ बस एक ग्राफ को समझाने के लिए। अब राता फैला रहा हूँ, अब बता रहा हूँ Activation एनर्जी क्या है, समझा ध्यान से। ये तो अभी बस जनरल कंसेप्ट से मैंने समझा दिया Activation एनर्जी क्या है। आपको ऐसा नहीं लगता है कि सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में तो कन्वर्ट होगा, लेकिन उससे पहले इसके पास एनर्जी है मोर, लेकिन इसके पास हाईएस्ट। इसका मतलब सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए एनर्जी रिक्वायर्ड है या एनर्जी रिलीज होगा? अतीक, एनर्जी रिक्वायर्ड है या एनर्जी रिलीज होगा? जल्दी बोलो।
एनर्जी, एक मिनट,
एनर्जी जल्दी बोलो।
रिक्वायर्ड,
रिक्वायर्ड, पक्का?
यस।
क्योंकि इसकी फ्री एनर्जी मोर और इसकी हाईएस्ट, यानी कि सबस्ट्रेट और Transition state में फ्री एनर्जी किसकी ज्यादा है? Transition state की। ऐसे ही यहाँ पे Energy required, energy required. अब देखो एक लाइन में कन्वर्ट कर, ए, एक लाइन में डेफिनेशन बता दे Activation एनर्जी का। एनर्जी रिक्वायर्ड, लैग हो रहा है, रुक जा मिनट, जस्ट वेट वन सेकेंड।
लैग हो रहा है सर।
अभी भी लैग हो रहा है अतीक? अतीक
हाँ सर।
लैग हो रहा है अभी भी?
नहीं अभी नहीं हो रहा।
हाँ होगा तो बताना।
ठीक है।
हाँ Activation एनर्जी का डेफिनेशन समझो, एकदम आसान डेफिनेशन। अभी आपने कहा कि सबस्ट्रेट को Transitionn state में कन्वर्ट, अभी प्रोडक्ट भूल जाओ, सबस्ट्रेट को Transitionn state में कन्वर्ट होने के लिए एनर्जी रिक्वायर्ड है, वही रिक्वायर्ड एनर्जी Activation एनर्जी है, वही रिक्वायर्ड एनर्जी Activation एनर्जी है। समझ में आया? ये मास्टर लोग जो रायता फैलाते हैं ना, मैंने भी फैलाया, लेकिन समेटना भी आना चाहिए। फैलाए कोई भी सकता है, समेटना आना चाहिए। वही रिक्वायर्ड एनर्जी Activation एनर्जी है। Activation, Activation एनर्जी, एक्टिवेट करना किसको? सबस्ट्रेट को, टू कन्वर्ट इनटू प्रोडक्ट। किताबों में परिभाषा लिखी जाती है activation, activation is required energy by the substrate to convert into product. अब बच्चा कोई बात, अच्छा सुनना ध्यान से, ये डेफिनेशन पढ़ के बच्चा को गलत लगता है। कैसे गलत लगता है सुनना ध्यान से। चलो अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट किस कलर से लूं? इस कलर से लूं? बताना आती, Transitionn state जब प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा, एनर्जी रिक्वायर्ड या रिलीज?
रिलीज।
पक्का
पक्का।
एनर्जी रिलीज। यहां पे भी जब Transition स्टेट कन्वर्ट होगा प्रोडक्ट में तो एनर्जी व्हाट रिलीज्ड।
यस। रिलीज।
तो जब डेफिनेशन ये बताया जाता है किताबों में, the energy required by the substrate to convert into product, तो बच्चा के मन में ये वाला डाउट आता है, अरे यहाँ रिक्वायर्ड थोड़ी, यहाँ तो रिलीज्ड है। तो सही डेफिनेशन सुनो, सही डेफिनेशन सुनो, energy required by the product to convert into Transitionn state is known as Activation energy. यही सबसे बढ़िया डेफिनेशन है। लेकिन अगर किताबों में ये लिख दिया गया energy required by the substrate to convert into product is Activation energy, वो भी गलत नहीं है, हम भी सही है।
क्यों? वो क्यों नहीं गलत है? क्योंकि सबस्ट्रेट कभी भी प्रोडक्ट में बिना Transitionn state के कन्वर्ट ही नहीं होता है। इसलिए तो पहले Transitionn state Theory पढ़ाया। कोई भी सबस्ट्रेट, चाहे वो Catalysed reaction हो या Uncatalyzed reaction हो, कोई भी सबस्ट्रेट कन्वर्ट नहीं होता डायरेक्टली प्रोडक्ट में। पहले वो Transitionn state में कन्वर्ट होगा और Transitionn state की फ्री एनर्जी ज्यादा होती है एज कंपेयर टू सबस्ट्रेट, और उस दौरान एनर्जी चाहिए बाहर से, हीट के फॉर्म में ही देते हैं मोस्ट ऑफ द केसेस में, हीट एनर्जी के फॉर्म में उसको सप्लाई किया जाता है, रिक्वायर्ड एनर्जी। हाँ, अब सुनना ध्यान से, अब आपके मन में डाउट आया होगा, सर सबस्ट्रेट से Transitionn state जाने में एनर्जी रिक्वायर्ड, Transitionn state से प्रोडक्ट में जाने में एनर्जी रिलीज्ड, सर ज्यादा रिलीज्ड या रिक्वायर्ड? डाउट आया? ज्यादा रिलीज्ड या रिक्वायर्ड या बराबर? आंसर है ज्यादा रिलीज्ड। आंसर है ज्यादा रिलीज्ड, यानी कि जितना एनर्जी सबस्ट्रेट से फ्री एनर्जी जाने में लगा है उससे कई गुना ज्यादा एनर्जी जब Transitionn state प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा, कई गुना ज्यादा एनर्जी रिलीज कर देगा, कई गुना ज्यादा एनर्जी रिलीज कर देगा। किस केस में? Catalysed reaction की हम बात कर रहे हैं, Uncatalyzed का नहीं पता। Uncatalyzed में भी मेजर केस में यही होता है, ठीक है, लेकिन Catalyzed के केस में तो पक्का, मतलब एंजाइम के केस में तो पक्का कि ये वाला एनर्जी ज्यादा, रिलीज वाला एनर्जी ज्यादा, मोर एनर्जी रिलीज और लेस एनर्जी रिक्वायर्ड। तो मुझे बताओ ओवरऑल एनर्जी Catalysed reaction में ओवरऑल एनर्जी रिलीज्ड या रिक्वायर्ड? ओवरऑल।
रिलीज्ड।
और जब ओवरऑल एनर्जी रिलीज होती है, एक्सोथर्मिक reaction या एंडोथर्मिक reaction?
एक्सोथर्मिक।
ये तो क्वेश्चन था एपीएमटी का, बताओ, यही क्वेश्चन था। Catalyzed reaction in biochemical, catalyzed biochemical reaction is example of exothermic reaction, endothermic reaction, can't be predicted, फलाना ढिकाना। अब मुझे बताओ, आपने पढ़ा है केमिस्ट्री में delta G Gibbs free energy, delta G change in Gibbs free energy, exothermic reaction के लिए जो एक्सोथर्मिक जहां पे reaction, जहां पे एनर्जी रिलीज हो रही है, डेल्टा जी उसके लिए पॉजिटिव या negative?
Positive.
Negative, spontaneous reaction. Overall energy release हो रही है और ओवरऑल एनर्जी रिलीज होने पर reaction की स्पॉन्टेनिटी बताती है और वहां पर डेल्टा जी निगेटिव होगा क्योंकि स्पॉन्टेनियस reaction के लिए डेल्टा जी निगेटिव होता है। ये चीज आप पढ़ेंगे, केमिस्ट्री में भी पढ़ेंगे कि स्पॉन्टेनियस के लिए डेल्टा जी निगेटिव होता है, एक्सोथर्मिक के लिए डेल्टा जी निगेटिव होता है। बस आपको इतना पता होना चाहिए कि delta G negative exothermic reaction है, डेल्टा जी निगेटिव। सृष्टि अगर ये डेल्टा जी नहीं समझ में आ रहा है तो मत पढ़ो, डेल्टा जी अभी जरूरी नहीं है, ठीक है, अभी तुम पढ़ोगे केमिस्ट्री तब समझ में आएगा बच्चे अभी, ठीक है। तो फाइनली आपको यह पता चला कि ओवरऑल Catalysed reaction में एनर्जी रिलीज होती है। लेकिन अगर आपसे डेफिनेशन पूछा जा रहा है Activation एनर्जी, तो Activation एनर्जी तो ये है मेरे बच्चे, energy required by the substrate to convert into transition state is called as activation energy. Energy required by the substrate to convert into product is called as activation energy. हाँ, अब आप बोलोगे सर जब आप पढ़ा रहे हो एंजाइम और जब पढ़ा रहे हो आप बायोलॉजी, तो ये Uncatalyzed reaction पढ़ा के टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो? केवल Catalysed reaction पढ़ाओ, टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। एक ग्राफ है आपकी एनसीईआरटी में, अच्छे अच्छे लोग समझ नहीं पाए और अच्छे अच्छे लोग समझा नहीं पाए, दोनों ही बातें हैं। बस वो ग्राफ समझाने के लिए मुझे दोनों पढ़ाना पड़ेगा, Catalysed Uncatalyzed. अभी यहाँ तक की सारी बातें आपको मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। देखो, चाहे वो Catalysed reaction चाहे वो Uncatalyzed reaction, दोनों में बीच में Transitionn state आता है जो हाईली अनस्टेबल स्टेट होता है और उसका एनर्जी सबसे ज्यादा होता है, और सबस्ट्रेट के पास फ्री एनर्जी का प्रोडक्ट की तुलना में ज्यादा होती है, इसलिए वो प्रोडक्ट की तुलना में कम, कम स्टेबल होता है दोनों ही केस में, Catalysed Uncatalyzed दोनों के केस में। और इसी वजह से जब सबस्ट्रेट Transitionn state में कन्वर्ट होता है, तो चूँकि Transitionn state सबसे कम स्टेबल स्टेट है, उसका एनर्जी सबसे ज्यादा होती है, तो Transitionn state में पहुँचने के लिए सबस्ट्रेट को रिक्वायर्ड है एनर्जी, वही रिक्वायर्ड एनर्जी Activation एनर्जी एक्चुअल में। फिर कई सारी किताबें लिखती है कि energy required by the substrate to convert into product, तो एक्चुअल में वो इसी के बारे में ही बताना चाह रही है आपको, इसी के ही बारे में बताना चाह रही है, रिक्वायर्ड बाय द प्रोडक्ट, ठीक है। तो वो Activation एनर्जी है, Activation एनर्जी का कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। अब समझना, अभी आपके सामने एक सवाल था कि टेम्परेचर बढ़ाने पे, टेम्परेचर बढ़ाने, टेम्परेचर बढ़ाने पे 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने पे एंजाइम की एक्टिविटी डबल हो जाती है। एंजाइम की एक्टिविटी यानी कि Catalysed reaction की बात हो रही है, एंजाइम की एक्टिविटी डबल हो जाती है। कारण समझ में आया? टेम्परेचर बढ़ा के Activation एनर्जी घटा रहे हो आप। अरे यार, टेम्परेचर बढ़ा के Activation एनर्जी घटा रहे हो आपने टेम्परेचर जैसे ही बढ़ाया तो ये जो रिक्वायर्ड एनर्जी था ना, ये रिक्वायर्ड एनर्जी अब वो कम रिक्वायर्ड करेगा, नहीं समझे? वो जो रिक्वायरमेंट मांग रहा है अब वो कम रिक्वायरमेंट मांगेगा ना, टेम्परेचर बढ़ गया है ना, अब उसको कम रिक्वायरमेंट चाहिए, यानी कि टेम्परेचर बढ़ा के अपने Activation एनर्जी घटा दिया है। तो जब आपसे कोई पूछे how enzyme, uh, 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 how the activity of enzyme becomes double on increasing 10 degree Celsius temperature, तो आंसर क्या होगा? Actually on increasing, on increasing 10 degree Celsius temperature, free energy of substrate increases. Hello, free energy of substrate increases due to increase in heat energy. Thus, activation energy for the reaction decreases. So ultimately, substrate easily get converted into transition state. That's why rate of reaction becomes double.
समझ में इसको कहते हैं बायोकेमिस्ट्री ये है बायोकेमिस्ट्री आपको वो सब चीज़ पढ़ा रहे हैं ना कि आप कोई भी बुक पढ़ लेना बाद में, आपको सब समझ में आएगा। लेनिंजर पढ़ लेना, उससे बढ़िया कोई बुक नहीं है बायोकेमिस्ट्री की, सब समझ में आ जाएगा। लेकिन हाँ फिर ये सब चीज़ नीट में भी है। लोग वाक पढ़ाते नहीं है, अलग बात है, सब है। सृष्टि समझ में आ रहा है क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? <coughs> Activation एनर्जी समझ में समझ में आया सृष्टि Activation एनर्जी? अरे यार, इसका साउंड बड़ा प्रॉब्लम है। समझ में नहीं आ रहा क्या बोले। चलो ठीक है, अधिक समझ में आया?
नेटवर्क प्रॉब्लम है।
हाँ उसका नेट वो गाँव में है ना, वो गाँव में है, प्योर गाँव में है, इसलिए उसका नेटवर्क प्रॉब्लम है।
यस
चलो तो ये हाँ बोलो।
एक बात सर। ये जो एनर्जी जो रिलीज हुआ यहाँ पे Transitionn state से प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के दौरान तो एनर्जी रिलीज ज़्यादा इसलिए हुआ क्योंकि केमिकल reaction मोर स्टेबल की तरफ जा रहा है इसलिए।
ठीक। यस यस
क्योंकि प्रोडक्ट ज़्यादा स्टेबल है इसलिए एनर्जी रिलीज ज़्यादा होना है।
yes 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 हाँ ज़्यादा रिलीज़ हो रहा है।
ओ ठीक।
ठीक है? हाँ अब समझो कि हम उस ग्राफ पे कैसे आएँगे आएँगे, रुको।
Yes sir.
अब मैं Uncatalysed reaction और Catalysed reaction के एक एक बातों को कंपेयर करूँगा। Activation एनर्जी को भी कंपेयर करूँगा, मेनली Activation एनर्जी को ही कंपेयर करूँगा। तो समझो ध्यान से, इसको एक जनरल कंसेप्ट से समझाते हैं, समझना ध्यान से। ये कोई सबस्ट्रेट है, इसको मान लो कोई लड़का है जो नीट का तैयारी करता है, ठीक है? मान लो कि ये है चिंटू, ये कौन है? चिंटू है, ये चिंटू है, और ये सबस्ट्रेट ये है मिंटू, ठीक है? दो बच्चे हैं, चिंटू और मिंटू, ठीक है? अब समझना ध्यान से, चिंटू कहता है कि मैं भी नीट निकाल लूँगा, मैं मतलब मैं भी प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाऊँगा, मगर मैं रिज़ल्ट दूँगा, टेंशन ना लो, मगर मुझे पहले कुछ एनर्जी दो, एनर्जी रिक्वायर्ड, ठीक है? मिंटू भी यही बात कहता है कि मैं भी नीट निकाल लूँगा, मैं भी प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाऊँगा, लेकिन उससे पहले मुझे एनर्जी दो, रिज़ल्ट तो मैं दूँगा ही सही, ठीक है? ऐसा कहता है चिंटू और मिंटू दोनों ही। मगर सवाल ये है, क्या चिंटू और मिंटू, क्योंकि चिंटू और मिंटू तो अलग अलग केस है, Catalysed और Uncatalysed reaction, Uncatalysed में चिंटू है और Catalysed में मिंटू है, Catalysed और Uncatalysed का केस है। <coughs> तो क्या चिंटू और मिंटू सेम एनर्जी रिक्वायर्ड मांगते हैं, यानी कि उसका Activation एनर्जी सेम है? प्रोडक्ट में तो दोनों ही कन्वर्ट होंगे, चाहे वो Catalysed हो या Uncatalysed हो। क्या चिंटू और Mintu same amount of energy required है उन दोनों के लिए, Activation एनर्जी सेम है? तो आंसर है नहीं, आंसर है नहीं। अब नहीं का कारण क्या है, मैं आपको चिंटू और मिंटू से समझाता हूँ, तब आपको Catalysed और Uncatalysed समझ में आएगा। चिंटू है दूसरे टाइप का बच्चा, ये क्या करता है, ज्यादा कोचिंग करने विश्वास रखता है, दस को कोचिंग करता है, कहीं पे भी क्लास में ध्यान से नहीं सुनता है, पैसा सब जगह देता है, फुल पेमेंट, सब जगह का अलग अलग कॉपी बनाता है, क्लासमेट का खरीदता है। इवन इतना पैसा है उसके पास कि हर जगह को कोचिंग का पेन भी अलग अलग रखा है। उस कोचिंग में इस पेन से लिखूँगा, उस कोचिंग में इस पेन से लिखूँगा, कह रहा मैं नोट्स बनाऊँगा, गाँव वाले बच्चों को नोट्स बांटूँगा मैं। वो किसी भी क्लास में ध्यान से सुनता नहीं है टीचर क्या बोल रहे हैं। तो चिंटू को दस कोचिंग का पैसा देना पड़ता है, दस कॉपी खरीदना पड़ता है चिंटू को, तब जाके चिंटू पाँच साल तैयारी करता है तो नीट निकालता है, एक नॉर्मल गवर्नमेंट कॉलेज में जाता है। ठीक है, ये तो है चिंटू की जिंदगी की कहानी। अब मिंटू समझू, मिंटू थोड़ा होशियार है। मिंटू दस कोचिंग करने में भरोसा नहीं रखता है। मिंटू कहता है कि हम दुए को कोचिंग करेंगे, लेकिन जो कोचिंग में जाएँगे हम वहाँ पहली बात तो टीचर का सिलेक्शन बढ़िया करेंगे, टीचर बढ़िया हो फर्स्ट वन, और दूसरा जो कोचिंग में जाएँगे एकदम कंसंट्रेशन के साथ पढ़ेंगे, एकदम कंसंट्रेशन के साथ पढ़ेंगे, हमको ज्यादा दस कोचिंग का जरूरत ही नहीं है, एकदम कंसंट्रेशन के साथ पढ़ेंगे, एकदम एकाग्रता के साथ पढ़ेंगे और हम नीट निकाल लेंगे, और पहले अटेम्प्ट में निकाल लेंगे। ऐसा, ऐसा किसका सोच है? मिंटू का। अब यहाँ पे जो मैं एकाग्रता की बात कर रहा हूँ, कंसंट्रेशन की बात कर रहा हूँ, तो वो कंसंट्रेशन मान लो एंजाइम को, ये एंजाइम क्या है? कंसंट्रेशन। तो मुझे बताओ कंसंट्रेशन चिंटू और मिंटू में किसके पास है? केवल मिंटू के पास है, चिंटू के पास नहीं है। चिंटू के पास कंसंट्रेशन नहीं है। अब आप सोचकर बताओ कि चूँकि चिंटू के पास कंसंट्रेशन नहीं है, इसीलिए वो दस को कोचिंग करता है और पाँच साल के बाद वो नीट का एग्जाम निकालता है। और मिंटू के पास कंसंट्रेशन है, इसी वजह से वो कम कोचिंग करता है और एक ही बार में नीट निकाल लेता है। ये जो मैं कोचिंग की नंबर बता रहा हूँ ना, कम कोचिंग और ज्यादा कोचिंग, कोचिंग का पैसा, वही Activation एनर्जी है। अब आप दिमाग लगा के बताओ, Uncatalysed में ज्यादा Activation एनर्जी होगा या Catalysed में अधिक?
Uncatalysed में ज़्यादा Activation एनर्जी होगा।
बस हो गया, यही कंसेप्ट था। Uncatalysed में ज्यादा Activation एनर्जी और Catalysed में कम Activation एनर्जी, यही कंसेप्ट था। और इसको लोग वगैरह रटाते हैं, रट लो रट लो, Catalysed reaction में कम Activation एनर्जी क्योंकि एंजाइम आ गया है। अब ये तो मैंने आपको बताया चिंटू और मिंटू से, लेकिन एक अच्छा टीचर आपसे कभी भी ये सवाल कर सकता है कि आखिर एंजाइम Activation एनर्जी को कैसे घटाता है। Are you getting my point? मैं क्या कर रहा हूं, एंजाइम Activation एनर्जी को कैसे घटाता है?
मैं सेम टेम्परेचर पर दोनों को परफॉर्म कराऊं, Catalysed और Uncatalysed, और सेम reaction, एक बार एंजाइम के साथ कराऊं, एक बार विदाउट एंजाइम, तो मुझे विथ एंजाइम वाले में Activation एनर्जी कम चाहिए और विथ वाले में Activation एनर्जी ज्यादा चाहिए। मतलब विदाउट वाले में, अ, अ, विदाउट वाले में ज्यादा Activation एनर्जी चाहिए विदाउट कैटलिस्ट, और विथ वाले में कम Activation एनर्जी चाहिए। हाउ, ये पॉसिबल कैसे है? तो एक नया एनर्जी का कंसेप्ट आता है और वो एनर्जी है बाइंडिंग एनर्जी। वो कौन सा एनर्जी है? बाइंडिंग एनर्जी। समझना ध्यान से। अरे फ्री एनर्जी क्या है? फ्री एनर्जी क्या है कि free energy, energy available to do useful work, right? तो आप बाहर से हीट देते जाओ, बोलो बाहर से हीट देते जाओ तो सबस्ट्रेट को फ्री एनर्जी मिलता जाएगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा Transitionn state में, राइट राइट। तो इसको ज्यादा देना पड़ रहा है और इसको कम देना पड़ रहा है, आखिर क्यों इसको कम देना पड़ रहा है बाहर से, क्यों? समझना ध्यान से। इसको आप एनर्जी देते जाओ, ये अपने कॉन्फ़िगरेशन में चेंज लाते जाएगा, बाहर का एनर्जी खा खा के, समझ रहे हो? बट यहाँ क्या होता है, जैसे ही आप इसको थोड़ा सा एनर्जी दिए सबस्ट्रेट को, तो जैसे ही सबस्ट्रेट लोग, जितने भी सबस्ट्रेट हैं, अपने अपने एक्टिवेशन, अपने अपने एक्टिव साइट पे बाइंड किए, बताओ एक्टिव साइट पे बॉन्डिंग के दौरान, एक्टिव साइट पे बाइंडिंग के दौरान वीक फोर्सेस बनते हैं कि नहीं बनते हैं? Covalent, non covalent, mostly cases में नॉन कोवेलेंट, मतलब कि मोस्टली केसेस में वंडर वॉल अट्रैक्शन बोलो, ठीक है। कोवेलेंट में भी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड नहीं बनते हैं, नॉन, अ, मतलब कि वीक बॉन्ड बनते हैं। अब मुझे बताओ अतीक, केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग बॉन्ड बनने पे एनर्जी रिलीज होता है या एनर्जी कंज्यूम होता है? जब बन जाता है बॉन्ड
बॉन्ड जब बन जाता है तो कंज्यूम होता है एनर्जी,
रिलीज होता है। बॉन्ड बनने के दौरान एनर्जी लगता है और बॉन्ड बन जाने पे एनर्जी रिलीज होता है। तो जब ये सबस्ट्रेट यहाँ बाइंड कर गया तो यहाँ से कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हुआ है, ध्यान देना। सबस्ट्रेट के बाइंड करने के बाद कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हुआ है। इस एनर्जी को कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी। बाइंडिंग एनर्जी क्यों बोलते हैं? क्योंकि सबस्ट्रेट के बाइंड करने पर कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हुए हैं, क्योंकि वहाँ पे बॉन्ड का फॉर्मेशन कंप्लीट हुआ है और बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए पहले एनर्जी लगा था, बाहर से दिया था, एनर्जी रिलीज हुए है। तो मुझे बताओ ये एनर्जी भी फ्री एनर्जी की तरह एक्ट करेगा हेलो सबस्ट्रेट के लिए, और जो आप बाहर से दे रहे थे वो भी एज फ्री एनर्जी आप उसको दे रहे थे। तो मुझे बताओ अब बाहर से आपको ज्यादा देना पड़ेगा इसके कंपेरिजन में या कम देना पड़ेगा? क्योंकि यहाँ तो बाइंडिंग एनर्जी जैसा कोई कंसेप्ट ही नहीं है ना, क्योंकि यहाँ तो एंजाइम नहीं है ना। अब बताओ क्योंकि यहाँ पे बाइंडिंग एनर्जी आया है तो मुझे बताओ यहाँ पे बाहर से देने वाली एनर्जी कम चाहिए या ज्यादा चाहिए Uncatalysed के कंपैरिजन में अधिक?
कम चाहिए क्योंकि binding energy release हो गई।
This is the this is the reason enzyme decreases the activation energy. This is the reason due to binding energy. Binding energy केवल Catalysed reaction के ही केस में आ सकता है, जब कैटलिस्ट के साथ बाइंड होता है एंजाइम है यहाँ पे हमारा कैटलिस्ट बायोकेमिकल reaction. एंजाइम के साथ जब बाइंड होता है कौन, सबस्ट्रेट, तो कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होता है बाइंडिंग के बाद, वही बाइंडिंग एनर्जी है, और वो एनर्जी चूँकि रिलीज हुआ वो भी सबस्ट्रेट के पास पहुंचेगा एज ए फ्री एनर्जी। तो अब सबस्ट्रेट को कम एनर्जी चाहिए बाहर से, यानी कि रिक्वायर्ड एनर्जी जो है उसको कम चाहिए बाहर से। बाहर से रिक्वायर्ड एनर्जी ही ना Activation एनर्जी था। That's why catalyzed reaction have lower activation energy as compared to uncatalyzed reaction. मैंने ग्राफ का सारा कंसेप्ट क्लियर कर दिया है, ग्राफ अभी बनाया भी नहीं है। अब अगर मैं ग्राफ पे डायरेक्ट चलूं तो क्या आपको समझ में आ जाएगा? ग्राफ कंसेप्ट मैंने पूरा ही समझा दिया है। बोलो आ जाओ, डायरेक्ट चलते हैं आपके ग्राफ पे। <clears throat> कंसेप्ट मैंने पूरा समझा दिया है, आ जाओ। तो उससे पहले आप क्या करो कि ग्राफ मैं अगले मीटिंग में दिखाता हूं। आप क्या करो, Transitionn state Theory पढ़ लो और Activation एनर्जी पढ़ लो। तो आप क्या करो कि चूँकि तीन मिनट बचा है, ग्राफ को अच्छे से समझाएँगे, तो आप क्या करो यहाँ तक पढ़ लो, बता रहा हूँ कहाँ तक, यहाँ तक पढ़ लो, यहाँ तक, फिर अगले मीटिंग में कराते हैं, ठीक है, अगले मीटिंग में कराते हैं, आ जाओ।